हेलो एवरीवन, तो कैसे हैं आप सब? तो आज मैं आप सभी के लिए लेके आया हूं partnership के ऊपर पार्ट नंबर सेवन। होप कि आप सभी ने पहले सिक्स पार्ट इसके ज़रूर देखे होंगे। अगर आपने वो लेक्चर नहीं देखे तो आप सबसे एक पहले रिक्वेस्ट है कि आप वो पहले सीक्वेंस वाइज लेक्चर ज़रूर देख लीजिए, तभी आपको आज का लेक्चर जो है वो समझ आएगा। तो बात करते हैं पार्ट नंबर सेवन, जिसका आपने टाइटल पढ़ लिया होगा। टाइटल क्या है? Calculation of share of profit of deceased partner. तो उसको स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं, क्लियर कर दूं कि आपने पार्ट नंबर सिक्स में मैंने आपको एक होमवर्क दिया था। तो ये था आपका कुछ होमवर्क। तो बड़े से स्टूडेंट्स को कंफ्यूजन आ रही थी, सर वन लाख क्यों लेंगे, ठीक है, ट्वेंटी थाउजेंड क्यों नहीं लेंगे। वो क्या कर रहे हैं, वन लाख को वन बाय फाइव से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, बाकी उनको क्लियर हो गया है कि बी को ही सारा शेयर मिलेगा, ए को कोई नुकसान नहीं हुआ, ए को जितना पहले मिलता था अब भी उतना ही मिल रहा है, ठीक है। तो इसमें ध्यान से समझना, मैंने आपको बताया था फोर्थ क्वेश्चन, फोर्थ क्वेश्चन की ये वाली लाइन पढ़ो, इसमें क्या लिखा है, goodwill is valued at ninety four thousand five hundred. इसका मतलब है ये जो नाइंटी फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड है ये गुडविल ऑफ द फर्म है, मतलब सभी पार्टनर्स के मिलाकर ये गुडविल है। लेकिन नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा है ही pays one lakh as goodwill, मतलब कि ये इसका हिस्सा है, ये इसका शेयर है, ये एक लाख रुपए लाएगा, ठीक है, ये शेयर निकाल के दिए, जैसे कि आपने ऊपर शेयर निकाला ना, इक्कीस हजार इसका शेयर बनता है नाइन्टी फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड में इंटू टू बाय नाइन करके, ठीक है। लेकिन इसमें हमने नहीं करना, इसमें इन्होंने पहले का निकाल के दिया, स्टेटमेंट में लिखा है ही पेज, उसके अकॉर्डिंग, ठीक है। तभी मैं कहता हूं इसमें जब भी आप कोई मैथमेटिक्स का पोर्शन पढ़ते हो, आपके कैलकुलेशन के साथ साथ इंग्लिश पोर्शन भी बेस्ट होना चाहिए। तो बात करते हैं आज के टॉपिक की, डिजीज्ड पार्टनर। अब आप सभी को याद होगा हम तीन केसेस पढ़ रहे थे। हाँ जी सर, आपने बताया था first case is your change in ratio, another case is admission of partner, and the third one is retirement, and मैंने स्लैश करके डेथ लिखा था। फिर मैंने आपको पहले ही क्लियर कर दिया था कि retirement and death is ninety five percent similar, ninety five percent वो सेम है, जो रिटायरमेंट में करते हैं वो डेथ में भी करना है, अभी तक जितना हमने पढ़ा। लेकिन वो जो पांच परसेंट अलग है वो आज के लेक्चर में मैं आपको क्लियर कर दूंगा। डेथ में क्या होता है, देखो रिटायरमेंट में तो इंसान जीवित है, सिर्फ उसने क्या किया, रिटायरमेंट ली।
डेथ में उसकी डेथ हो गई है, इतना तो आपको क्लियर है, इतना तो वर्ड आपको मीनिंग पता होंगे। तो डेथ में क्या होता है पहले हम पढ़ लेते हैं what is deceased partner. According to Indian Partnership Act 1932, deceased partner is one who has discontinued the partnership due to his death. आप अगर न्यूज़पेपर पढ़ते हो, इंग्लिश न्यूज़पेपर पढ़ते हो, तो इंग्लिश न्यूज़पेपर में लिखा होता है डिजीज पर्सन, डिजीज पर्सन। तो डिजीज पर्सन वो होता है जिसकी डेथ होगी, ठीक है। रिटायरिंग पार्टनर के लिए हम डिजीज वर्ड नहीं यूज करते, डिजीज वर्ड हम उस इंसान के लिए यूज करेंगे जिसकी डेथ हो गई है। तो आज के लेक्चर में हमने निकालना सीखना है कि डिजीज पार्टनर, जो पर्सन की डेथ हो गई है, उसका शेयर ऑफ प्रॉफिट हम कैसे निकालते हैं। तो उससे पहले हम बात कर लेते हैं ये जो डिजीज पार्टनर है इसको हमें क्या-क्या देना है, चाहे वो जा रहा है। अब, अब बच्चों के, अ, मन में होगा ख्याल कि वो तो मर गया, अब क्या उसको क्या कैसे देंगे, उसको ऊपर जाके थोड़ी देंगे। ऐसा नहीं है, आपको पता है आप, अ, एल आई सीज कराते हो, उसमें क्या होता है नॉमिनीज, तो इस एग्रीमेंट में भी नॉमिनीज होते हैं, आप कह सकते हो इनके एग्जीक्यूटर होते हैं, इन्होंने डीड्स में ही क्लासिफाई ये कर दिया होता है, ठीक है। तो अब जो भी पैसा इसका बनता होगा पार्टनर का, फॉर एग्जाम्पल मिस्टर एक्स की डेथ हो जाती है तो एक्स का जो भी नॉमिनी होगा, नॉमिनी इन द सेंस उसका सन भी हो सकता है, उसका वाइफ भी हो सकती है, तो उससे हम इसका शेयर दे देंगे। तो उनको हम क्या देंगे, सबसे पहली बात इसकी कैपिटल देंगे, ठीक है। कैपिटल जितनी इसकी पड़ी होगी, कैपिटल पिछले साल बैलेंस शीट में जितनी पड़ी होगी सबसे पहले हम वो देंगे। साथ में डेथ तक जितना भी शेयर ऑफ प्रॉफिट बनता होगा वो देंगे, जो आज के लेक्चर का मेन मोटो है, यही हमने आगे पढ़ना है, ये निकालना कैसे है, ठीक है। ये अभी मैं बता रहा हूं देना क्या क्या है। कैपिटल तो देंगे और साथ में जितनी देर तक उसकी डेथ हुई, अब ऑब्वियसली बात है डेथ इज अनसर्टेन, कभी भी हो सकती है डेथ, ठीक है। 31 मार्च तक आपका होता है अकाउंटिंग ईयर, आपको पता होगा, ठीक है। अब डेथ पहली जुलाई को भी हो सकती है, पहली अगस्त को भी हो सकती है, पहली दिसंबर को भी हो सकती है किसी इंसान की, फर्स्ट सितंबर, थर्टीएथ सितंबर, फिफ्टीन सितंबर, कोई भी डेट को हो सकती है, ठीक है, बिकॉज डेथ इज अनसर्टेन। तो ये हमारा हक बनता है जितनी देर भी उसने उधर काम किया, फॉर एग्जाम्पल 31 मार्च से लेकर उसके पर्सन की डेथ होती है फर्स्ट, अ, जुलाई को, तो एक तरह का उसने अप्रैल महीना पूरा काम किया, मई भी पूरा काम किया, जून भी पूरा काम किया, 3 महीने काम किए, तो क्या हम उसे 3 महीने का प्रॉफिट नहीं देंगे? क्या हम उसका 3 महीने का प्रॉफिट खा लेंगे? नहीं, उसे हम उस 3 महीने का भी प्रॉफिट देंगे। तो वो हमने आगे निकालना सीखना है।
अगला आपका आता है तीन महीने का जितना भी रीवैल्यूएशन प्रॉफिट होगा वो भी दे दो। मैंने आपको बताया हुआ है when, uh, one a person died और रिटायर, न्यू फर्म, uh, स्टार्ट्स, और हमने उधर सभी एसेट्स और लाइबिलिटी को कैलकुलेट करना है, फिर से रिकैलकुलेट करना है, फिर से रीवैल्यू करना है, और उधर जो भी प्रॉफिट और लॉस होगा वो पुराने पार्टनर्स को पुराने रेशियो में बांट दिया जाएगा। अगर कोई भी सैलरी या कमीशन उसकी बनती है डीड के अकॉर्डिंग, अगर उसने तीन महीने काम किया तो तीन महीने की ही सैलरी मिलेगी, उसे बारह महीनों की सैलरी नहीं मिलेगी। Accumulated profit, accumulated profit last lecture मैंने आपको बताया, वर्कमैन कंपनसेशन वगैरह, आपका investment fund, profit and loss account, ठीक है, ये सब जो भी प्रॉफिट होंगे ये भी उसका हक बनता है, ये भी हमने उसको देना है। Interest on capital up to date of death, जब तक, अ, जितनी देर में उसकी डेथ हुई है, जितने महीने उसने काम किया है, तब तक हम उसे इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देंगे। फॉर एग्जाम्पल, अ, उसकी डेथ, फिर से यही बात कर लेते हैं कि फर्स्ट जुलाई को हुई है, तो interest on capital for example ten percent मिलना है, तो वन लाख उसकी कैपिटल थी, वन लाख का टेन परसेंट कितना हो गया, टेन थाउजेंड समझ लो, ठीक है, टेन थाउजेंड तो लेकिन साल का इंटरेस्ट हो गया, लेकिन हम उसे सिर्फ और सिर्फ उसकी जब तक उसकी डेथ हुई है उतने टाइम पीरियड के लिए ही देंगे। उसने तो तीन महीने ही काम किया, तो into three divided by twelve कर देंगे तो उसका आंसर आ जाएगा। हिज शेयर ऑफ गुडविल, जैसे हम रिटायरमेंट में उसे गुडविल का शेयर दे रहे थे रिटायरिंग पार्टनर को, वैसे ही डेथ डिजीज पार्टनर को भी हम उसका शेयर ऑफ गुडविल देंगे। होप की क्लियर होगा। अब हम बात करते हैं how to calculate the share of profit of deceased partner. आपको तो क्वेश्चन आ सकता है डायरेक्टली, आगे मैंने इसके लिए क्वेश्चन भी डाले हैं, आपको क्लियर कर दूंगा कि कैसे आपने सॉल्व करना है। हमने कैसे उसका शेयर ऑफ प्रॉफिट निकालना है किसी भी डिजीज पार्टनर का। इसके दो तरीके हैं, एक आपका आता है time basis and the another one is turnover basis. पहले हम टर्नओवर बेसिस की बात करते हैं, ठीक है। तो क्या है टर्नओवर बेसिस? टर्नओवर का आपको मीनिंग पता होगा। हाँ जी सर, आपने वेरी फर्स्ट लेक्चर से आप स्टार्ट हुए हो टर्नओवर वर्ड यूज करते हुए कि आपने बताया था सेल टर्म का दूसरा नाम टर्नओवर होता है, तो ये वही है, मतलब सेल के बेसिस। हम क्या करते हैं इसमें assume, in this case his profit share of the current year is estimated. देखो हमने ये साल का प्रॉफिट है, फॉर एग्जांपल किसी इंसान की फर्स्ट जुलाई को डेथ हो जाती है, क्या हम इस अकाउंटिंग पीरियड, जो हमारा अकाउंटिंग पीरियड कौन सा चल रहा है दो हज़ार इक्कीस से लेकर दो हज़ार बाईस, ये वाला अकाउंटिंग पीरियड चल रहा है, क्या हम इसका प्रॉफिट पहले ही पता कर सकते हैं? नहीं। हमें क्या पता, फ्यूचर इज अनसर्टेन, फ्यूचर के बारे में हम कुछ नहीं जानते, तो हम कैसे उसकी प्रॉफिट जान सकते हैं, कैसे हम उसकी सेल जान सकते हैं, ठीक है। तो in this case his profit share for the current year is estimated. हम क्या करेंगे, उसका करंट ईयर का, ए, कैसे प्रॉफिट एस्टिमेट करेंगे, यूजिंग लास्ट ईयर सेल। हम इसमें क्या कर लेते हैं, एज्यूम जितना हमें पिछले साल सेल हुई हम एज्यूम वो ही कर लेंगे, और लास्ट ईयर प्रॉफिट, ठीक है। इसमें क्या होता है, ध्यान से समझना, मैंने इसे स्टेप वाइज लिखा है। इसमें क्या होता है, फॉर एग्जाम्पल आपकी लास्ट ईयर सेल थी, मैंने बोला आपकी लास्ट ईयर सेल थी वन लाख और लास्ट ईयर का प्रॉफिट था दस हजार। देखो बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं प्रॉफिट और सेल में, प्रॉफिट और सेल में डिफरेंस है। सेल मतलब कितने का आपने सामान बेचा जिसमें कॉस्ट भी इंक्लूड होती है, प्रॉफिट मतलब जितना आपने कमाया, ठीक है। तो समझ लो आपने एक लाख का सामान बेचा और उसमें दस हजार कमाया, तो एक तरह का इसमें हम क्या कह सकते हैं कि इनमें प्रॉफिट परसेंटेज कितना है, प्रॉफिट का परसेंटेज आप कह सकते हो आपका प्रॉफिट परसेंटेज दस परसेंट है। आप कर सकते हो ये दस हजार को divide by one lakh into hundred. तो सबसे पहला काम आपने क्या करना है, प्रॉफिट परसेंटेज निकालना है। एक लाख का, अ, दस हजार कितना परसेंट है, दस परसेंट होता है। तो वैसे ही हमने इधर ये निकाला दैट हमारा प्रॉफिट परसेंटेज है ten percent. Compute the profit percentage of last year. पहला स्टेप हमने ये करना। सेकंड स्टेप में हम क्या करेंगे, firm's estimated profit till the date of death. अब हम क्या करेंगे, फर्म की हम एस्टिमेटेड प्रॉफिट निकालेंगे। कैसे, आपको क्वेश्चन में दिया होगा कि उसकी डेथ तक, ठीक है, डेथ कब हो रही है, मैंने आपको बताया फर्स्ट जुलाई को। मैंने उधर क्वेश्चन में स्पेसिफाई कर दूंगा कि जब उसकी डेथ हुई हमने टोटल सेल कर ली थी ट्वेंटी थाउजेंड, क्वेश्चन में आपको गिवन होगा। तो उसकी डेथ तक कितनी हमने सेल कर ली थी, बीस हजार। मैंने अभी पिछले क्या निकाला, मुझे ना दस परसेंट का प्रॉफिट होता है जब भी मैं सेल करता हूं, तो बीस हजार का दस परसेंट कितना होगा सर, दो हजार। तो सेकंड स्टेप भी हमारा इधर कंप्लीट हो गया। सेकंड स्टेप में कहता है हमने क्या करना है, एस्टिमेटेड प्रॉफिट निकालना है till the date of death. जब तक उसकी डेथ हुई है, जितनी देर में उसकी डेथ हुई है उस टाइम के लिए हमने एस्टिमेटेड प्रॉफिट निकालना है। तो हमने निकाल लिया दो हजार उसका एस्टिमेटेड प्रॉफिट है। आगे बोलता है डिजीज पार्टनर शेयर। अब हमने क्या करना है, अब ऑब्वियस ही बात है ये दो हजार जो है ये सिर्फ और सिर्फ जिसकी डेथ हुई है उसको नहीं दे देंगे। ये दो हजार पे तीनों पार्टनर्स का शेयर है, ए का भी होगा, बी का भी होगा, सी का भी होगा। फॉर एग्जाम्पल ए की डेथ हो जाती है और ए का शेयर था समझ लो टू बाय फोर। मैंने आपको लास्ट लेक्चर में बताया शेयर कैसे निकालते हैं, शेयर आपको पता होना चाहिए। तो हम दो हज़ार को टू बाय फोर करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा पाँच सौ, पाँच सौ into two is equal to one thousand. तो ए को हम कितना पैसा देंगे, एक हजार रुपए।
ठीक है, इसके ऊपर एक कंप्लीट क्वेश्चन है, घबराओ मत, आपको एक बार मैं फिर से क्लियर कर देता हूं। टर्नओवर बेसिस में हम क्या करेंगे, सबसे पहले निकालेंगे प्रॉफिट परसेंटेज। सेकंड स्टेप में हम क्या करेंगे, करंट ईयर का, अ, एस्टिमेटेड प्रॉफिट निकालेंगे till the date of death. फिर थर्ड में उसके शेयर से मल्टीप्लाई कर देंगे। ये तीन स्टेप करने और उसका शेयर निकल जाएगा। अब अगला स्टेप क्या होता है, अगला, अ, स्टेप, अ, आपका कह सकते हो बेसिस कौन से होते हैं, that is your time basis. Time basis के भी दो तरह के होंगे, ये आपको क्वेश्चन में स्पेसिफाई होगा, घबराओ मत, आपको स्पेसिफाई होगा कि आपने प्रॉफिट कैसे निकालना है। वो कहता है टाइम बेसिस के अकॉर्डिंग प्रॉफिट हम कैसे निकालेंगे, ऑन द बेसिस ऑफ, एक फॉर्मूला हमारा ये हो जाता है, दूसरा पार्ट हमारा ये हो जाता है। ठीक है, ये आपका हो जाता है एवरेज प्रॉफिट। अभी एवरेज प्रॉफिट वाले को थोड़ा सा होल्ड पे रखो, ऊपर पड़ते हम क्या करेंगे, इसमें हमें बोला होगा जितना पिछले साल प्रॉफिट हुआ है उतना ही इसी साल प्रॉफिट हुआ है, हमने ये अज्यूम कर लेना है। तो वैसे ही हम लेंगे लास्ट ईयर प्रॉफिट को, अपने साल का प्रॉफिट ले लेंगे, वही ले लेंगे। इनटू टाइम पीरियड, समझ लो आपने तीन महीने काम किया तो थ्री बाई ट्वेल्व, आपने चार महीने जीवित रहे तो फोर बाई ट्वेल्व, पांच महीने तो फाइव बाई ट्वेल्व, छह महीने तो सिक्स बाई ट्वेल्व, अगर सेवन मंथ्स तो seven by twelve, into deceased partner share. खत्म, इजी था, जितना उसका शेयर होगा ये आपने करना है आपका, अगर इस तरह का क्वेश्चन होगा। एवरेज प्रॉफिट में क्या होगा, एवरेज प्रॉफिट वाले मेथड में कहता है आपने निकालना है लास्ट ईयर प्रॉफिट की जगह एवरेज प्रॉफिट। आपको तीन चार सालों का प्रॉफिट दिया होगा, आपने उसका एवरेज निकालना है। एवरेज कैसे निकालते हैं सर? एवरेज तो हमें बचपन में सिखाया जाता है। एवरेज बोलता है कि सभी का प्लस कर दो और वो जितनी भी टर्म्स हैं, चार हैं पांच है, तो उनसे डिवाइड कर लो। जैसे कि अभी सर ने आपको मीन के बारे में पढ़ाया है, अगर जो स्टैटिस्टिक्स के लेक्चर देख रहे हैं सेंट्रल टेंडेंसी में सर ने अगर मीन पढ़ा दिया है तो आप उसमें पढ़ सकते हो मीन क्या होता है, सभी का प्लस डिवाइडेड बाय जितने ईयर्स का वो होगा। वैसे जैसे कि समझ लो चार साल का प्रॉफिट है, एक में हंड्रेड का हुआ, टू हंड्रेड, और तीसरे में थ्री हंड्रेड का हुआ था, चौथे में फोर हंड्रेड का हुआ था, डिवाइडेड बाय हम फोर कर देंगे, इन सभी को हम प्लस करेंगे, डिवाइड बाय फोर कर देंगे, तो आपका उधर एवरेज प्रॉफिट आ जाएगा। बाकी सेम है ऊपर वाले की तरह, इसमें बस लास्ट ईयर प्रॉफिट लेंगे, इसमें हम एवरेज प्रॉफिट लेंगे, बाकी ये जो पोर्शन है वो सेम है दोनों केसेस में। तो अब हम निकालते हैं क्वेश्चन, ध्यान से समझिएगा कैसे निकालना है क्वेश्चन, आपको किस तरह का ये क्वेश्चन आएगा। ये आपका क्वेश्चन आ गया, क्वेश्चन नंबर वन, टाइम बेसिस वाला पहले हमने पकड़ा है। एबीसी आर पार्टनर, रेशियो दी हुई है, ठीक है। ए डाइड, ए कब मर रहा है, थर्टी फर्स्ट अगस्त, ठीक है। As per the agreement A share in profit till the date of death is to be computed on the basis of profit for the year which is, uh, two lakh forty thousand. मतलब कि हमने लास्ट ईयर प्रॉफिट वाला यूज करना है। लास्ट ईयर प्रॉफिट हमें हुआ है दो लाख चालीस हजार का, तो हम एज्यूम क्या करेंगे, इस साल भी हमें दो लाख चालीस हजार का ही प्रॉफिट होगा। तो हमारा फॉर्मूला क्या बोलता है, last year profit Into time period. Time period हम निकालेंगे कितने साल वो जीवित रहा। फाइनेंशियल पीरियड क्या होता है सर, हम आपने बताया हुआ है फर्स्ट अप्रैल से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च, तो एक अप्रैल जीवित रहा ये, मई, जून, जुलाई, अगस्त, पांच महीने पूरे जीवित रहा, तो into five by twelve into, into क्या था, डिजीज पार्टनर शेयर, ए का शेयर कितना है थ्री बाय सिक्स। बस ये कर दो सॉल्व। तो कैसे सॉल्व करेंगे देखिए, पहले तो इसे ही काट लेते हैं वन बाई टू, ठीक है, ये कट गया वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड, ये कट गया दस हजार, और टेन थाउजेंड इंटू फाइव आपका होता है पचास हजार। तो ये है मिस्टर ए का शेयर ऑफ प्रॉफिट। होप की क्लियर होगा, ठीक है। तो अब हम आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर टू की बात करते हैं। F, G and H were partner in the ratio one to one. H died on thirty first, thirtieth June. In their partnership it is written in the event that death, उन्होंने डीड में पहले का लिखा के रखा था, अगर किसी पर्सन की डेथ होती है तो हम प्रॉफिट कैसे बांटेंगे, average profit of the last four years. लेकिन उन्होंने नीचे प्रॉफिट दिया है पांच सालों का, तो पांचवें साल का हम लेंगे ही नहीं, इसको भूल जाओ, ठीक है। तो कितना प्रॉफिट हो जाता है, हम पहले क्या निकालेंगे, एवरेज प्रॉफिट निकालेंगे। एवरेज प्रॉफिट क्या होता है, पिछले चार सालों का plus divided by four. Sixty thousand plus seventy thousand कितना हो गया, sixty plus seventy one thirty. One thirty में हम इन दोनों को पहले माइनस कर लेते हैं। ब्रैकेट का मतलब याद रखना माइनस होता है Accountancy में, ठीक है। ब्रैकेट का क्या मतलब होता है, माइनस, मतलब ये लॉस हुआ है, तीसरे साल उन्हें लॉस हुआ है, तो एटी फाइव में से फिफ्टी फाइव हम माइनस ही कर लेते हैं, तो कितने का हो गया, इन दोनों का अगर हम करें तो तीस हजार, ठीक है। इन दोनों का कितना हुआ था, एक लाख तीस हजार, इसका और इसका, तो एक लाख तीस हजार प्लस तीस हजार is equal to one lakh sixty thousand, यही हुआ, divided by four is equal to forty thousand. तो एवरेज प्रॉफिट कितना हो गया, चालीस हजार। एवरेज प्रॉफिट अगर हमारा चालीस हजार है तो हमारा फॉर्मूला बोलता है average profit into time period into share, यही बोलता है। तो एवरेज प्रॉफिट हमारा आया चालीस हजार इंटू टाइम पीरियड कितना लग गया, एच की डेथ हो रही है थर्टी जून, मतलब अप्रैल जीवित रहा, मई जीवित रहा, जून जीवित रहा, three months, three by twelve into share कितना है किसका, डेड हुआ है एच, तो एच का शेयर है वन बाय फोर, ठीक है। इधर आप देख सकते हो। अब इधर से हम कट कर लेते हैं, फोर वन जार, ये टेन थाउजेंड जार, टेन थाउजेंड ये वन जार, ये फोर जार, फोर और ये आपका होता है ट्वेंटी फाइव हंड्रेड। तो answer will be your twenty five hundred. अब पकड़ते हैं हम टर्नओवर बेसिस का, ठीक है। टर्नओवर बेसिस का मैंने आपको स्टेप बताया। पहला स्टेप क्या है, हमने निकालना है profit percentage of last year. तो इसमें पहले हम देख लेते हैं, ये देखो मेन चीज इसमें क्या है, ये चीज लास्ट पैराग्राफ। वो कहता है सेल कितनी है, छह लाख की। Sale for the period between first April to thirty September, जब उसकी डेथ हो रही है उसके बीच में सेल हुई थी चार लाख अस्सी हजार की, और पिछले साल का प्रॉफिट है डेढ़ लाख। सबसे पहले हम क्या करेंगे, प्रॉफिट परसेंटेज निकालेंगे। प्रॉफिट परसेंटेज सर आपने बताया पिछले साल का profit upon sale into hundred. Profit कितना है, डेढ़ लाख, डेढ़ लाख को छह लाख से डिवाइड कर लो, इंटू हंड्रेड कर दो, ठीक है। डेढ़ लाख ऊपर आ गया, नीचे छह लाख इंटू हंड्रेड। जब आप इसको सॉल्व करते हो, ठीक है, तो ये आपका कितना आ जाता है, फोर्टी परसेंट। तो profit percent will be your, sorry forty percent नहीं, ट्वेंटी फाइव परसेंट, ठीक है। वन लाख फिफ्टी, मैं सिक्स, सिक्सटी लाख को ऊपर ले लिया था, सिक्स लाख इंटू हंड्रेड, तो ये वन जार हो जाता है और ये फोर जार हो जाता है, तो ये वन जार, ये ट्वेंटी फाइव, तो profit percent will be your twenty five percent. इतना याद हो गया। सेकंड स्टेप क्या बोल रहा था सर, आपने सेकंड स्टेप में बोला था हमने क्या करना है, जो पिछले साल का प्रॉफिट है वो हमने लेना है, इंटू प्रॉफिट परसेंटेज कर देना है। तो जिस साल में वो जीवित है, कितने टाइम पीरियड के लिए जीवित रहा, तीस सितंबर तक, और उसका प्रॉफिट उन्होंने दिया है चा-, चार लाख अस्सी, चार लाख अस्सी हजार का हम कर देंगे पच्चीस परसेंट, तो चार लाख अस्सी हजार का पच्चीस परसेंट कितना हो गया, एक लाख बीस हजार, ठीक है, यही होगा, एक लाख बीस हजार हो गया। नेक्स्ट स्टेप में बोला था उसके शेयर से मल्टीप्लाई कर दो, तो उसका शेयर क्या है, डेथ हुई है के की, के की डेथ हुई है, तो के का शेयर कितना है, टू बाय फाइव, तो one lakh twenty thousand into two by five, ठीक है, यही होगा। वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड को टू से किया टू लाख फोर्टी, टू लाख फोर्टी थाउजेंड को हम क्या करेंगे, जब फाइव से डिवाइड कर देंगे तो आपका आंसर आ जाता है फोर्टी एट थाउजेंड। तो it will be your profit for K. K को हम कितना देंगे, फोर्टी एट थाउजेंड। होप की क्लियर होगा। मैं आपको ये पीडीएफ प्रोवाइड कर दूंगा TELEGRAM पे हमारे, आप उधर से ले सकते हो, घबराओ मत। तो यही था आज का हमारा टॉपिक। कल से हम स्टार्ट करेंगे revaluation account, sorry revaluation account तो हम पढ़ चुके हैं, realisation account and The dissolution of firm. उसके बाद आपका टॉपिक खत्म, partnership खत्म। I know कि आप सब बड़े फ्रस्ट्रेटेड हो गए इस टॉपिक से, लेकिन आपको पढ़ना पड़ेगा, इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आप इसे अंडर एस्टिमेट नहीं कर सकते हो, इसके आ सकते हैं ज़्यादा MCQ, हम रिस्क नहीं ले सकते। बाद में क्या होता है, बच्चा पछताता है कि उस टाइम पे काश मैंने मेहनत कर ली होती, थोड़ी सी थोड़ी सी कोशिश कर ली होती, तो क्या पता आज मेरी सिलेक्शन होगी होती। तो बाद में आपको पछताना ना पड़े, तो मैं आपको यही सजेशन दूंगा कि इस टॉपिक को आपको जितना समझ आ रहा है उस पर थोड़ा सा फोकस कर ले, आ भी सकता है नहीं भी आ सकता है, लेकिन हम अपने एंड से पूरा करके जाएंगे। तो गाइस आज के लिए हम अपना लेक्चर इतना ही रखते हैं। होप कि आपको लेक्चर अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो लाइक बटन जरूर दबाइएगा, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, कमेंट जरूर कीजिएगा, तो दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर कीजिएगा। तो आज के लिए इतना ही। तो thank you guys, have a good day and enjoy your day guys.